मुझा नवस्कार मैं हूँ नेहा शर्मा स्वागत है आपका हमारे खास कारिक्रम आध्यात्मिक ज्यान चर्चा में तो आई शुरुआत करते हैं कारिक्रम की और जानते हैं विचार जगत गुरु ततदर्शी संत रामपाल जी महराज बनाम जय गुरुदेव पंथ के संत तुलसी साहिब जी के विचार मोख्षप्राक्त प्राणी सत लोग में भिन रहता है यह सत पुरुष में ऐसे लीन हो जाता है जैसे भूंद समुद्र में त्रफिवाद में अमर पाद में पहुँच करके हमार आदम रिती और वसी समुद्र का ही रूफ हो जाती है उस तुलसी में गूंद किरी समुद्र का रूफ हो गई है जल की बूर जल्वें गिरी उसका रूफदार्व कर दिया आप पूर संथ की क्या पहचा देए पूर संथ तो वह है कि जो उस मालिक के दरबार में आते जाते हैं चाहने वालों को भी जो उनका आदेश पालन करे पहुंचा दें और जैसा कि अभी पहले नानक साथ का जिक्राया है उसमें उन्होंने भी परिभासित किया है कि संथ कौन जो वहाँ पहुंच गया है वही वास्तों में सम्रज सत्गुरु है तो ये थे जय गुरुदेव पंथ के संत तुलसी साहिब जी के विचार और आए अब जानते हैं जगत गुरु तत्व दर्शी संत रामपाल जी महराज के विचार गुरु नमाव नमाव सत्पुर्शकुन नस्कार गुरु की नहीं सुर्न रमुनी जनसाद्वा संतों सर वस्दी नहीं सत्गुरु साहिब संतसब डंड़ाओ तंपनाव आगे पीछे मज़ हुए तिनकों जां कुरुवान गुरुबिन माला फेरते, गुरुबिन देते दाने, गुरुबिन दोनों निस्फल हैं चाहे, पूछो बेद पुराने अब गुरीब दास जी कहते हैं जब परमातमा शे परिचित हुए सत गुरु पुर्स कबीर हैं ये चारों युग परवाने वो जूठे गुरुवा मर गए भाई होगे भूत मसान एक कबीर परमेश्वर ने छोड़ का है, इस परिच्वी पर कोई गुरु नहीं और जो मनमुखी गुरु बने हुए थे कहते हैं वो मसान भूत बन गए समसान परपस जा करके अब क्या बताते हैं, सत गुरु पुरुष कबीर हैं चारों युग परवान और जो ठे गुरु आमर गए वो होगे भूत मसान कबीर परमेश्वर चारों युगों में परमान इस मालिक के आने का, सत युग में सत सुकृत नाम से, तरेता में मुनिंदर नाम से, दौपर में करुणा में नाम से, और कल युग में वो कबीर नाम से, सत युग में सत सुकृत नाम से, तरेता में मुनिंदर रिशी नाम से ड्या पर में करुणा में नाम से और कल यूग में कभीर नाम से वी प्रमात्मा चारों यूगों में सैसरी राए है ची सुरूब ढारन किया फår लीला करते हूँ बढ़े हुए तो लीला हर यूगम पर तेक यूगम है साहि करते है और फिर अपना ज्यान परचार करते हैं अपनी प्यारी आत्माओं को और सुक्सम बेद को लिखवा कर चले जाते हैं सचिदानंद घंबर्म की वानी में अपने मुख से बोलकर उस अमर्त्वा ज्यान को वह स्वेमी परदान करते हैं अपने अत्मों ये राधा स्वामी पंथ है आगरा से ये चला है और उस इनके परमधनी का नाम है शिरी सिवजाल जी इसको परमजूर परमधनी राधा स्वामी पता नी कितने नामों से ये उपमात्मक नामों से इनको इनकी परसंसा करते हैं और इनका कोई गुरू नहीं था अभी आपने आदनिय गृपदा साइब जी की वाणी सुनी है कि सत्गुर पुरुष कभीर हैं ये चारों योग परमान और ये जुठे गुरुवा मरगे होगे बहुत मसान है अब एक समधदार्न संकेत बहुत होता है शिवद्याल जी इनके परमधनी है किन-किन के इस व्यासदेरे वाले स्री जैमल सिंग जी के गुरु भी शिवद्याल जी थे और उदर से मथुरा के अंदर एक जैगुर देव पंसला है वो भी यही पांस नाम देते हैं ये औंकार रंकार जोत नरजन सोहम और सतनाम और ये भी उस शिवद्याल जी के ही लिंक है आगरा से निकला ये भी और इदर से ये सच्चा सोदा सिर्शा के अंदर जो शिरी खेमामल जी जिनको बिलोचिस्तानी सामस्ताना भी कहते थे उन से वहां पंसला वो भी स्री सावन सिंग जी के सिस्थे ब्यास डेरा में जैमल सिंग जी के उतरादी कारी हुए हैं स्री सावन सिंग जी और स्री सावन सिंग जी ने कोई आदेश ने दिया इस खेमामल जी को मिलोचिस्तानी सामस्ताना को जिसने सच्चा सोदा सिर्थ सामें लठगाई देरेगा यह पहली बात तो शिवद्याल जी का कोई गुरू नी वो यह बूत बन्या अभी दिखाऊंगा आपको एक जैगुर्देव पंथ है मुथ्रा में और वो भी आगरा से शिवद्याल जी के ही सिस है सिस के सिस ऐसे परंपरा जैसे जैमल सिंग जी ने ब्यास में देरा बना दिया और उस ने जैगुरु देव पंथवारे ने वहां मुथ्रा में तुलसी साहिब बोलें उसको उनका सुबनाम तुलसी साहिब वरतमान में जो वहां बैठे हैं गद्दी पर है मुथ्रा में तो उनसे किसी ने परसन किया कि पूरे गुरू की क्या पैचान है तुलसी साहिब जी ने कहा अपने सिस को जो पास में बैठा था कि बता दे बोल दे सारी कारणी हमारे बारे तो उसने क्यावत उतर दिया कि जो परमात्मा के दरवार में आते जाते हैं वे पूर्ण संत हैं और चाहने वालों को जो आग्या का पालन करते हैं उनको भी पूँचा देते हैं परमात्मा के दरवार में और सत्पुरुस जिन जानिया और सत्गुरु जिसका नाम तिनके संग सिस उबर है नानक हरगुनगाओ नानक साहिब की वाणी बोली उस जले ने उसके गुरु जी के आदेसे वो क्या कह रहा है कि जिसने सत्पुरुस को जान लिया और उसका सत्गुरु नाम है और उनके नाम लेंडते हैं उनकी सर्णव जाने से सबका उधासिस्यों का उधार हो जाता है अब देखको इनकी अकल इन सत्थ नाम का दवेरा भी को नहीं बात करें सत्पुरुस की अब थोड़ी सी जलकोर देखानी पड़ेगी इनकी इस अज्ञान को अटाने के लिए हैं देखिएगा सारबचन राधा स्वामी वार्तिक राधा स्वामी सत्थ संग ब्यास और ये कहां से छपी है कौन इसका परकासक जगदिश चंदर सेथी सक्रेटरी राधा स्वामी सत्थ संग ब्यास डेरा बाबा जैमल सिंग और ये मुद्रक है लक्समी आपसेट प्रिंटर दिली इसकी बूमी का में कहा लिखा ये पढ़ने वाला है कि सहर वचन राधा स्वामी वारतिक स्वामी जी महाराज के वचनों का संग रहे है किसका शिवडियाल जी का ये वचन सत्थ संगों तथा अन्य तर्चाओं के दोरान सत्थ संगियों ने नोट किये थे स्वामे जी माहराज के प्रमधामसिदार ने के कुछ वरस बाद इसन का संग रह करके पुष्ट गुरूप में छपवायागा ये तो पहले हमने बढ़ता जी, यहां देखू स्वामे जी का माहराज का सुब नाम सेठ सिवद्याल सिंग जी था आपने पंदर आगस संथारा सो ठारा में आगरा सेर में दनम लिया अब हम आगे आते हैं, ये सत्संग है जो हम आपको पढ़ाने जा रहे हैं स्री सिवद्याल जी के वचन सत्संगा में, रादा स्वामी जाल की दिया खुलासा उपदेश अजूर रादा स्वामी साहिब का वचन, अब ये दफ़ा एक सिर्फ काम इतना है कि इन्सान अपनी यानि मुनस अपनी सूरत यानि रूह को उसके खजाने और निकास यानि मुकाम सत्नाम और रादा स्वामी में पहुँचाई यहां सत्नाम को मुकाम बता रहे हैं सत्हान, मुकाम मन सत्हान, सत्नाम, सत्हान सत्नाम में, मुकाम को हैं सत्हान को, अब यहां सत्नाम को सत्हान सिद्ध करें, मुकाम सत्नाम, यानि सत्हान सत्नाम, रादा स्वामी भी सत्हान पहुंचावे ये सारवतन वारतिक भाग पहला अब चौदा प्रेश्ट पर पड़ आमने है तेरा चौदा पर अब नीचे क्या है कि जितने आचारिय मात्मा और अवतार पेगंबर हर एक मजम्म हुए वे अपने अभ्यास के जोर से अंतर की तरफ मुकाम असली के चले सिर्फ संत मंजिल पांच मी यानि सतनाम पर है यहां मंजिल फिर सतनाम सतान बता दिया इनोंने मंजिल माने सतान सतनाम सतान और गरले संत मंजिल आठमी यानि रादा स्वामी पद्दक पहुंचे ये रादा स्वामी दुबारा फेर इनों ने मन्जिल यानि सथान बता गिया ये मन्जिल माने सथान अपने आपने अरत बता रहे हैं अब यहां देखो पंदरा प्रिष्ट पर चार नमबर वचन में अब समझना चाहिए कि रादा स्वामी पद सबसे उंचा मुकाम है सथान है और यानि यही नाम कुल मालिक और सचे साहिव और सचे खुदा का है और इस मुकाम से दो सथान नीचे सथनाम का मुकाम है वहां सथनाम को सथान बताओं थे ये अरिव कहते हैं सथनाम बनी सथान का सथान है कि जिसको संतों ने सतलोक, सचकंड और सारसबद और सतसबद और सतनाम और सतपुर्श करके बयान किया है यह सतनाम की definition है इन किया इस सतनाम मना समझ मारा है इन कहिनों कहें सतनाम को सतलोक भी कहा है सचकंड भी कहा है सारसबद भी सतनाम को कहा है सत सबद भी सत नाम को सत नाम भी सत नाम को और सत पुरुष भी सत नाम को जैगुरु देव वाला तुलसी साहिब वरतमान गदी नसीन है उसके विचारों को उसके आदेश से वही ये कौन? उनका हस्यस बता रहा है के सत गुरु वही है जिसने सत्पुर्ष जान दिया, सत्पुर्ष जी ने जानिया, सत्गुर्जा का नाम, इस शिवध्याल जी ने सत्पुर्ष ना जानिया, तो तुलसी साब जी कुपकर जान देंगे, सत्पुर्ष ने, तो इस शिवध्याल जी ने सत्पुर्ष जानिया, वो सत्पुर उसका है अर कित है, सात नमना सथान बताः, सार नम भी सत नम, सार सबत भी सत नम, सच ख잖 भी सत नम, सत पुरुस भी सत नम, तो ये पूरी गुरुँ के लख्षण है, आधनी अगरी वदास साइब जी ने कहा कि,स शट गुरु पुरुस कबीरे हैं ये चारों युग परवाने जुठे गुरुवा मर गए ये होगे भूत मसान एक बगत ने कहा राधा स्वामी वालों से को डिसकस हो रही थी उन्होंने कहा वे जिसको तुम परमदनी बताते हो श्री शिवजाल जी को ये आपका परमदनी पहले किसी युग में आया है अक नहीं पहले तो नहीं आया फिर उन तीन युगों में किसने संभाला अकि या बात तो भाई ठीक है तो ये परमदनी किता हो या यो परमदनी तो ये हुए सत्गुर पुरस कबीर हैं ये चारों योग परवाने, जुठे गुरुवा मर गए, ये होगे भूत मसाने, इंजेक्शन रियक्शन से संत मराए, दिक्कार उसकी फिर बगतीने, क्या उसके पास आम जीव बर्यागर नहीं होता है, आप दिखाता हूं सिवध्याल जी भूत बने फिर, श्री शिवध्या को संकेज बतेरा हूई, भगवान को पैचाडने में, और असली और नकली की पैचान करने में, दासनाब के समक्स, ओरिजिनल और डपिलिकेट, दोनों नोट दर दिये, इवाब की मरजी जो ठीक लागव स्रेक्ट कर लिए, ये देखिएगा, जीवन चरीतर, राधा स्वाम दियाल की दया, राधा स्वामी साहि, जीवन चरीतर, स्वामी जी महराज लेखक हैं, लाला परताप सिंग सेथ, उर्फचाचा जी साहिब, ये सिवजाल जी के छोटे भाही थे, प्रकासक हैं, राधा स्वामी ट्रस्ट, स्वामी बाग आगरा, सर्वाजीकार प्रकासक लेज रोड आनंद और ये हैं वो परम दनी जान से देख लो कर दो मा पुरुष के दर्सन ये है परम पुरुष पूर्ण दनी अजूर स्वामी जी माहराज अब देखो इसके हम चलते हैं प्रेश्ट नमबर इनका कोई गुरु नहीं था पहले ति ये सपस्ट करते हैं ये देखिएगा जीवन चरीतर स्वामी जी माहराज का है अठाइस प्रेश्ट पे स्वामी जी माहराज का कोई गुरु नहीं था और ने किसी से औरो ने प्रमारत का उपदेश लिया अब गुरु बिन माला फेरते गुरु बिन देते दान गुरु बिन दोनों निस पल है गीता के से वचन है सौआ सो वर्स डेट सो वर्स से चल रहे हैं यह नहीं के नहीं नहीं सोची हूँ कि यह ताजा बने आई हैं अब भुक्की जी का की जो शिबबो जी की छोटी बेन थी थोड़ा सा हाल लिखा जाता है यह शिबबो जी के कुछ अर्शे बाद स्वामी जी महाराज के चर्णों माई थी जब उन्होंने कुछ दिन सत्संग किया और वचन स्वामी जी महाराज के सुने और वे वचन हर्दय मसमा गए तब इनके प्रेम की आलत अजीव थी जब स्वामी जी महाराज वचन या अर्थ पोथियों का करते तब इनके आँखें सुरक वचनों का नसा बना रहता था जब स्वामी जी महाराज कथा से फुर्शत पाकर हुक्का पीते थे या और कसर्दयगी परमदनी की हुक्का पीते थे या अभ्यास कारस लेते थे या कथा करने बैठते थे तो भुक्की जी महाराज के चर्णों का अंगुठा मूं में रखे वे गंटों चर्णा मरतकारस लेती रहती थी और जब कोई मत्था टेकने के वास्ते अटाना चाता तो वे चर्ण नहीं छोड़ता चाती थी तब मत्था टेकने वाले से के दिया जाता था कि तुम दूसरे चर्ण पर मत्था टेक लो और उस प्यासी को मत्थाओ अब यरादा स्वामी और ये भी कहा करें कि पूरे गुरु की या भी पहचान है वो मत्था ना टेक वाथा और वह ब्यान किया करती थी मुझे इसमें ऐसा रसाता है जैसे कोई दूड पीता है इनके बजन का ये हाल था कि आठ गंटे नो गंटे रोज बजन किया करती थी ब्योंस होगा पड़ जायती भूत था उसमें पहले भी इनको स्वामी जी माराज के दर्सनों का पूरा धार हो गया था अब दर्सन के रहे गए जो सामने हो बैठा और दर्सन कीता होंगे इसको अब सूरत भी उच्छे देश में पहुंचती थी कॉच्छे देश में पताई हो सत नाम गए नवेरा ना यह न्यों मूरख बना रहे हैं जब स्वामी जी माराज अंतर ध्यान हुए तब भुक्की जी की यह कैफित हुई कि दिन राद बे उस पड़ी रहती थी स्वामी जी की मर्तू के बाद या फिर भूत उसमें परवेश रहा और दो-दो दिन हाजत जरूरी को भी रफा करने नहीं जाती थी फरेश रोन भी नहीं जाती थी और स्वामी जी माराज के चड़नों में लगी रहती थी करीब डेड में तक यह हाल रहा सब को खौप हुआ कि साइद इनकी देश उट जावे तब स्वामी जी माराज ने इनको दर्सन दिये और फरमाया कि जिस तरह तुम सेवा पेश्टर किया करती थी उसी तरह से करो वो भूत बन गया इनका परमदनी और बुक्की में आके बढ़ गया परवेश कर गया पर उसी रोज से बुक्की जी अब आके बोला कि रोटी बना उसी तरह और मैं खाओंगा बुक्की में बढ़ के उसी तरह से करो और फिर उसी रोज क्या कहा करीम डेड़ मेंने के ये हाल रहा सब को खौप हुआ कि साइद इनकी देश उट जावे तब स्वामी जी महाराज निन को दर्सन दिये और फरमाया कि जिस तरह तुम सेवा पेश्टर किया करती थी उसी तरह से करो और फिर उसी रोज से बुक्की जी भोग भी चार करती थी और मेरे पन्नी गली के मकान पर पहले दस्तूर के माफिक पलंग बिचाती और रुका वरती थी वह पलंग अभी तक बिचा हो रहता है गर्ज की जिस तरह से की पेश्टर सेवा किया करती थी वो जित्त जी सेवा करया करती थी स्वामी जी की रोटी बनाया करती और कब रख़र करदिया करती हो, पिया करता, उसी तरह से कुल काम करने लगी, और स्वामी जी महाराद उनको ध्हान के समे में पर्गजव दर्षन देते, और कुल सिवा उसी तरह कبोल फर्माते थे, ऐए, आए, ज्यान के समें में, बूत आजाता रोटी खाता रोखा पीता बुक्की के माँ जमता है नहों कहा कुल सिवा उसी तरह कबूल फरमाते थे जैसा कि अंतर ध्यान होने से पेस्तर यानी पहले करते थे बुक्की जी को महाराज उनके आखरी दम तक परगड रहे उसका माय परवेश रहे वह आखरी दम तक परगड रहे उसमें यहां तक कि जिस किसी को जब कोई बात स्वामी जी माराज से अरज करनी होती थी तो वे बुक्की जी के जरिये से दरफ्यात कर लिया करते थे बुक्की जी में इंटरनेट लागया हो उसमें बुला करता हो बहुत है यानि बुक्की जी अब्यास के समय स्वामी जी माराज को परगट करके हम कलाम हुआ करती थी अब यह इनकी चतुरता है थोड़ी उड़ जाने के लिए इस नियाजमंद को भी जब कभी भीड के समय पर गबराट होती थी यानि कोई मुसीबत आ जाती थी लेखक परताब सिंग उसका छोटा भाई कह रहा है शिवजाल जी का कि किसी तरह से एकल काम नहीं देती थी तब बुक्की जी के दरिये से उसे इंटरनेट नखोल लेता जाके तब बुक्की जी के दरिये से स्वामी जी माराज का हुकम लिया करता था और जैसा हुकम होता था उसी तरह मुआफिक बंदा कारबंध होता था बुक्की जी का फरियाद लगाते हैं, बुक्की में बैठा था ये भूत, जैसे उनको बता देता कहते हैं, उसी तरह हम क्या करते थे, अब परताफ सिंग जी, राइटर ओफ इस जीवन शरीतर, अपने बड़े भाई सिवजाल जी का जीवन शरीतर का लेखक, उसका छोटा भ बूत बोल्ला शिवद्याल जी, इनका परमधनी, उसी तरह कहते हैं, जो आजेस होता हो सिविकार करता था, और इसी तरह कहते हैं, राइस सालेग राम जीशने रादा, स्वामी पनत का चम्टाल अलग से गड़्या पताओं हैं, ओ भी बुक्की जी का गा, जोड़ का, तीन मंद को भी जब भीड केस में में गबराट होती थी, तो बुक्की जी शर्द किया करता था, तो बुक्की जी के दरिये से स्वामी जी माराज का हुकम लिया करता था, और जैसा हुकम होता था, उसी के मुआफिक बंदा, कार बंद होता था, उसी तरह करता था, इसी तरह से जिसने भी मौज की थी बुक्की जी के दरिये से दो चार बार होकम हासिल किये थे यानि बुक्की में भूत बोल ला था शिवद्याल जी और ये उस तो प्रार्शना कर दियो कि में हैंडिमेंट पहले कि तरह बता जेता अपना अत्माओ एक भगत बतावा था मेरा चाचा था सगा का का और रधा स्वामी पंसे को पत्चीस वरसे नाम ले रख्या था और सुबह स्याम काफी देर तक बिल्कुल उपर चद्र डालका है और ऐसे बैठ जाता था टस से मसनी होता था दूदू डैडे गंटे प्रती दिन और वो चुर्मा का लाड़ा था चुर्मा बहुत खाया करता है उसकी फिर मर्त्यू होगी उक्का भी पिया करता बीड़ी बैड़ी पिता था यहात इनका दादाला यह सिर्दाला उक्का पिवे इनका प्रमातमा कहते हैं भांगतमा खुछो उतरा आप फूर सराब कबीर कौन करबंदगी ये तो करें खराब अमल आहरी आतम कदी ना पावे पार कहें कभीर विचार करते हैं गो इने विचार और यह उक्का पिवें अब क्या हुआ वो बता रहा है कि मेरा चाचा जी की मर्त्यू होगी मर्त्यू के बाद अपनी पूत्रवदू में आ के बोलन लाग गया वो अपड़ जाबे हो सोके फिर थोड़ी देर में खड़ा हो उठाए और नहीं के मैं तुम्हारा चाचा बोल रहा हूं और चुर्मा बनाओ अब चुर्मा बनाओ है चुर्मा खाओ है नहीं के बीडी ल लागी वा लड़की उसकी पूत्रवदू अब बड़ा और कई बार जैसे चोटा मुटा कोई सा काम भी बता देता था कि तुम्हारा ऐसे नुक्सान हो जागा ऐसा कर लो तो कहते हूँ हमारा उसने एक दो बार पहले ऐसा भी बता जिया जिससे हमारी कुछ आने भी ठड़ लेकिन वह रोजाना उसकी पूत्रवदू कोई काम नहीं कर पा है कती दुखी हो गए वह उसके मां पढ़े हरा है रवाबियों उस पढ़ी रहे उठा जब चुर्मा मांगए कर बीडी मांगए और वह पहले बीडी नहीं पीती थी उसमें पर्वेश हो गया तो बीडी भी लागी और यही दसा बुक्की में पर्वेशिवद्याल जी की है उस पर हम दनीरादा स्वामी जी के पंत के परवर्तक की बुक्की जी पहला बीडी नहीं पी वह थी उसमें आगया चुर्मा बना हो है आप पर बुक्की के मां जिम से और पिलंग पर बैठके और नहीं का न ले लिए यहां देखा बहुत सुख हो रहे हैं तो हम उसको भी लाए उसकी पुतरवदू को उन्होंने उखदेश लिया अब उस ताटा दे पीछा चुटा बू उटता है अब पता नहीं कहा गया हो तो पुन्यात्मों दास आपको को अपनी तरफ से बात बना करनी कह रहा उन्मापरसों के विचार वेक्त कर रहा हूं कि जिन्होंने भगवान पाया उन्होंने कौन से मंतर जाप किये और ये पांच नाम जाप करने वाले और तीन नाम जाप करने वाले अधिये नाम जाप करने वाले इंजेक्शन रियक्शन से मरतू और ये भूट बन कह बुकी म प्रवेश हो गया, समझदार को संकेत बहुत है पुन्यात्मा, उदास का उदे से ये नहीं है, कि मैं कोई किसी लालत में आपको ये उन से अलग करना चाहता हूँ, लेकिन मेरी डूटी लादी प्रमातमा ने साची कहन की, और इसमें जरा भी जूट हो तो आओ सामने, कोई ब बताते हैं, चातुर प्राणी चोर हैं, मूड मुगद हैं ठोटे, संतों के नहीं काम के, इनको दो गड़ जोटे, इतने परमान देखकर भी जो उन से दूर नहीं होता, कहते हैं वो तो चातुर प्राणी हैं, जो अपने आपको परमदनी शद कर गे, और अजूर साब शद कर रहें, और ये मूड इतना परमान देखकर भी जो नहीं उनको त्यागता है, तो मूड मुगद हैं ठोट, वो हमारे काम के लिए उनको दो गलजोट वो वहीं रही रहें, वो तो भूत बनने ही हैं, खरमतन उन ब्रयानमाटी होनी उनकी, फिर क्या बताते हैं, कि कबीर सा दीदार मेल में प्यारा है, वो बत्तिस तेतिस कड़ी का कली का वो है सब्द, और ये कहते हैं निराकार है परमात्मा, और उस सब्द में लास्ट में परमात्मा ने खुद अपनी वानियां पर बोली है कि आज माया की नीच तुराई, जुठी बाजी पेंड दिखाई, और आउगत रचना रची पेंड माही, ये माया जाल पसा रहा है। मोख्ष प्राक्त प्राणी सत लोग में भिन रहता है, या सत पुरुष में ऐसे लीन हो जाता है जैसे बूल समुद्र में। तो ये थे जै गुरुदेव पंत के संत तुलसी सहिब जी के विचार। और आए अब जानते हैं जगत गुरु तत्व दर्शी संत रामपाल जी महराज के विचार। अब आप जी को थोड़ा सा हिंट देते हैं कि रादा स्वामी वालों की पुस्तक में सब्द लिखा है करने नो दीदार महल में प्यारा है और उसका उन्होंने उसका अन्वाद भी किया हुआ है स्री सामन सिंग जी ने और फिर भी ये कहते हैं सत लोग सच्खंड के अंदर परमात्मा है नी निराकार परकास ही परकास है आत्मा वहां ऐसे मिल जाती है जैसे बूंद समंदर में और परमेश्वर की वानी पढ़ते हैं और फिर भी इसका नुवाद गल्द करते हैं और फिर अपनी शद्धानत को उसी को सत मानते हैं परमात्मा की वानी के विप्रित उनका विद्धान है, देखिएगा, क्या बताते हैं, अब सब वर्णन करके ये लंबा सबद है, भी नहीं बताएंगे, लेकिन हम थोड़ा सा लाष्ट का हिंट लेते हैं, अपना उसे जो विवर्ण है, कि सत लोक में जब जीव पहुंच जाता है सादक, तो वहां क्या होता ह बानू हनस को रूपा, कबीर साहिब तो बता रहे हैं, कि जो सत लोक में तीन मंतर का जाफ करके, दो अखर का सत नाम और एक अखर का आदी नाम, इस नाम का जाफ करके, जब सादक इस कमाई से वहां पहुंच जाता सत खड़वें, वहां इस जीव का सोले सुरियों जितना परकास हो जाता, इसके अपने शरीर का, सोड़स बानू हनस को रूपा, बीना सत बजे अनुपा, अनसा करत चमर सिर भूपा, वह सत पुरुष दरवारा है, वहां जाने के बाद जीव, इस आत्मा का, इस जीव का हनस रूप हो जाता है, और सोला सुरियों जितना उसका रो यदी सत लोक में सत पुर्ष साकार नहीं है, मनुश दरिशना होता, तो चमर की स्पय करते हो है, प्रमात्मान अपना भेज बता रहे हैं, इनके अज्ञानियां का समझ में ना या वाणी भीना समझी रादा स्वामी जी के गुरुवान, सोड़स बानु हंस को रूपा, बीना सत धुन बज़े अनुपा, अनसा करत चमर सिर्भूपा, वो सत पुर्ष दरवारा है, वो सत पुर्ष का दरवार है, सथान है, कोटी भानु उदे जो होई, यानि सत पुर्ष के एक रूम कुप में क्रोड सुरिये उदे हो रहे हों, एते ही पुनचंद खलोई, इतने ही चान्द चंदर्माओं की रोशनी दोनों की मिलादे तो भी, कहते हैं, पुर्ष रूम सम एक नहोई, सत पुर्ष के एक रूम कुप के बराबर भी उनकी सोबा नहीं है, इतने ही उस क्रोड सुरिये क्रोड संदर्माओं की, ऐसा पुर्ष दिदारा है, ऐसा दर्सनस परमात्माओं का, अब क्या बताते हैं, काया भेद किया निर्वारा, ये सब रचना पिंड मंधारा, और माया अवगत जाल पसारा सोकारी गर भार्या है, इस काल ने अपनी माया, इस दुर्गा के द्वारा, अपनी पत्नी दुर्गा के मादन से, सच्खंड सत लोक की, एक डुपलीकेट परतीबिम नकल, यहाँ इसने ब्रम लोक में बनवा रखिया हुआ नकली सत लोक नकली अलख लोक नकली अगम लोक और नकली अनामी अकय लोक बनवा रखिया इसने तो यहां परमान देते हैं, कि आद माया की निच तुराई और जुटि बाजी पैंड देखाई, यह पैंड कोो, अंड कोो, इसको कि इस एक बरमान का अंड आकार है, अंडे जैसा, और इस पैंड सिरीर के अंदर कमल बने हुए हमारे सारे कमल, उन कमलों में इस पूरे बरमान में जहां जहां जो गतीवी दी हो रही है, इसमें भी जीवल होती है, सादक के जब ये कमल खिल जाते हैं, मूल कमल, सवाद जकर, नाभी कमल, अर्दय कमल, कंठ कमल, तरकुटी कमल और ये सारे, सेंसरार कमल, और कहते हैं, जैसे टेलिवीजन में, जहां भी प्रोग्राम दे रहा है, उस टीवी के उस चैनल पर, वहां का प्रोग्राम या टीवी में देख सकते हैं, ऐसे ही सरीर के अंदर इस बिर्मांड की, जो भी है बिर्मांड का वो देख सकते हैं, ये धुन सुनते हैं, इस पेंड में, सरीर में धुन सुनो, और प्रमा नकली सट लोग की, नकली सच खंड की, ए वो इस सुगंदू ओठ रही है, नकलीन की यहां की, जैसे आधनिय गरीब दास साभी ने कहा है, है कोई परले पार का, जो भेद का है जनकार का उस असली धुन का कोई भेद बतानिया है यहां पर उस परले पार कोई पहुँचा है यह सत्पुर्ष भी सत्पुर्ष भी सत्पुर्ष भी सत्पुर्ष भी सत्पुर्ष कहते हैं मैं साकार है अब क्या बताते हैं सबद विहंगम चाल हमारी और कह कभी सत्गुर्द इतारी खुल एक कपाट सबद जनकारी पेंड और अंड के पार सो देश हमारा है इस पेंड और ये बिरमंड इससे पार है हमारा सचकंड और ये न्यों के हुआं प्रमातुमा एको नहीं ये दोन सुनो इसमें ये काल की दोने सारी अब गरीवदास साहिब ने बताया है कि कोई हैरे परले पार का जो भेद का है जनकार का वारही गोरक वारही दत वारही दरुपर लाद अर्थ वार महाने उरली साइड में इदर ही रहेगे उरली साइड में वार और पार परल दत गोरक तो आप जानते हैं दत दतातरे और धुरू और परलाद कहते हैं इदर ही है इस काल के जाल में वारही गोरक वारही दत वारही दुरू परलाद अरत वारही सुक्दे वारही ब्यास वारही पारा सर परकास वारही दुर्वा सादर वेश वारही नारद सारद सेश वारही भरतरी गोपी चंद वारही सनक सनंदन बंद वार माने उरले ही साइड में वारही इदर ही वारही बर्मा वारही इंद्र वारही सेंस कला गोबिंद एक अजार कलागा वगवान युकाल भी इधर ही है वारही सिवसंकर दो संब वारही धर्मराए आरंब ये तुमारा सिवसंकर भी वारही है तुमारा संबो और धर्मराए भी वारही है वारही धर्मराए धरदीर परमधाम पहुँचे कबीर अब चानो वेदों में परमधाम सतधाम सत लोक धूलोक इन सब का वर्ण नहीं लेकिन इसके आधार से उस परमातमा को किसी ने पाया नहीं ये वेद भी परमातमा नहीं वेदों में दे रुखा है अलल पंक अगाद भेव जैसे कुंज सुर्ती से वार पार थे हाने था गरीबदास निर्गुन निगाँ अब गरीबदास जी कहते हैं गरीबदास साहिब जी को परमात्मा मिले जैसा आपको बताया सुचकंड में लेकर गई फिर वापे छोड़ा आँखों देखा हाल लिखा वगवान का और परमेश्वर ने स्वेम बताया है अवदू अवगत से चल आया कोई मेरा भेद मरम ना पाया ना मेरा जनम ना गरब बसे रा बालक हो दिखलाया कासी नगर जलकमल पडेरा ताँ जुलाये ने पाया मात पिता मेरे कुछ ना ही ना मेरे घर दासी जुलहे का सुत आन कहाया जगत करे मेरी आसी पांस ततव का धड़ नहीं मेरे मैं जानू ग्यान अपारा सत सुरूपी नाम साहिब का ओहे नाम हमारा अदर दीप गगन गुफा में ताने जवस्तू सारा तरजोच सुरूपी अलखन रंजन दरताधान हमारा हाड़ चाम लहुना मेरे कोई जाने सत नाम उपासी तारन तरन अभै पददाता मैं हूँ कबीर अविनासी अब के बताया वगवान ने सुमाकर कहा कि अब धू गुर्खनाच से बात हुई थी परमात्मा की और उसको सिद्धी में भी फेल कर दिया था उसकी सिद्धी निसकरिया कर दी थी ग्यान से प्रीचित कराया तो समझ गे वो तब नहीं पूछा अब कौन हो कहां से आए हो तो सुम्म बताया कि अब धू अब गट से चल आए अब गट जिस अधान को कोई नहीं जानता परमात्मा कबीर जी के तरीक थी उस सच्खंड सतलोग से और मेरा भेद मरम नहीं पाया ना मेरा जनम ना गर्ब बसे रहा मैं बालक बने दिखलाया बालक बनका परगट हो गया और कासी नगर जल कमल पर देरा तहां जुलाहिन पाया मात पिता मेरे कुछ ना ही ना मेरे घरदासी मेरे माबाप नहीं है मेरा जनम नहीं हुआ अरना मैंने कोई इस्त्री ग्रहन करी मेरे घर दासी यानि पत्री नहीं है जुलहे का सोत आयने कहाया जगत करे मेरी हुआसी मजाग बना रहे मेरा दानक दानक कहके कहते थी कोई पिछली इस पुनात्माओं के साथ मेरे कोई बचन हुए थे जिस कारण से मैं इनके घर बालक रूप माया हूँ पांच ततव का धड़ नहीं मेरा यद्रवेद जह नमबर चाड़िस के मंतर नमबर आठ में कहा है के सुक्रम अकायम सैपरियागात यानि सबसे पर्थम पूरण रूप से सबसे पर्मात्मा है सबसे पहले और सुक्रम अकायम ए वरनम ए सनाविरम ए पाप विद्धम कवीर मनिसी स्वेंभु परीभु अब यहाँ यह अज्ञानियों ने एक अकायम सबसे पर्मात्मा को निराकार सिद्र करने की चेश्टा की लेकिन ये सुक्रम अकायम ऐस नाविरम क्यों लिखे और फिर समयम्भू का निराकार है तो समयम्भू के और अकायम था अकायम सब्छ लिख देते हैं उस परमात्मा का स्रीर हमारे जैसे नाडी आजी जोड नोगाड से नहीं बनया, स redeele हमारे दैसा है, एक ततव से बना नूर से, और वो क्या है, वो कभीर मनीसी कभीर प्रमात्मा है, मनीसी मानिय महाविद्वान दतव दर्शीar Santha, मनीसी, दतव दर्शीar Santha, वो कभीर जी, स्वेंभू, स्वेम परगट होते हैं स्वेम परगट होना फिर नराकार की तरह है जो स्वेम भू लिख दिया कहा है परमेश्वर ने कबीर परमात्मा कहते हैं चारों युगों मायर संतों को समझाया अच्छी आत्माओं को उन्होंने फिर मेरे से परिचीत होकर के इस तत्व ग्यान का ड़ोरा पिट्या चारों युगों में संत पुकारे कूक कहा हम हेल रे और ये हीरे मानेक मुत्ती बुरसें ये जग जगता ड़ेल रे तत्व ग्यान रूपी अम्रत और मुत्ती बरसा रहे हैं हीरे लाल पन्ने हम बरसा रहे हैं सत साधना रूपी और ये सास्तर विर्द साधना और अज्ञान रूपी ज्ञान को ग्रहन करके डड़े ढो रहे हैं अब गरीबदा साइब जी ने कहा अनंत कोट विर मंडे का एकरती नई भारे सत्गुरु पुरुस कबीरे हैं ये कुलके सरजनारे सत्गुर्ँ पुरुस कबीरे हैं ये चारों युग परवाने जूठे गुरुआ मर गए ये होगे भूत मसान खबाब अपने सी विजाल जी की दसा देख ली भूत बन का अपनी पिसेसा गुरु बिन देते दाने गुरु बिन दोनों निस्फल हैं चाहे पूछो बेद पुराने अब गरीब दास जी कहते हैं जब पर्मात्माशे परीचित हुए सत्गुरु पुर्स कबीर हैं ये चारों युग परवाने वो जुठे गुरुवा मर गए ये भाई होगे भूत मसान एक कबीर परमेश्वर ने छोड़का है इस पर च्वीप है कोई गुरु नहीं और जो मनमुखी गुरु बने हुए थे कहते वो मसान भूत बन गए समसान परपस जा करके अब क्या बताते हैं सत्गुरु पुरुष कबीर हैं चारों युग परवान और जो ठे गुरु आमर गेवो होगे भूत मसान कबीर परमेश्वर चारों युगों में परमान इस मालिक के आने का सत्युग में सत्सुकृत नाम से तरेता में मुनिंदर नाम से द्वापर में करुना में नाम से और कल्योग में वो कभीर नाम से पर लीला करते भी बड़े हुए तो वो लीला हर यूग में पर तेक यूग में ऐसा ही करते है और फिर अपना ग्यान परचार करते है अपनी आत्माऊं को और सुक्सम बेद को लिखवा कर चले जाते है सचीदानंद घनबर्म की वानी में अपने मुख से बोलकर उस अमरत्वा ज्यान को वस्वेमी परदान करते हैं अपने अत्मों ये राधा स्वामी पंथ है आगरा से ये चला है और उस इनके परमधनी का नाम है श्री सिवजाल जी इसको परमजूर, परमधनी, राधा स्वामी पतानी कितने नामों से ये उपमात्मक नामों से इनको इनकी परसंसा करते हैं और इनका कोई गुरू नहीं था अभी आपने आदनिय गुरिब्दा साइब जी की वानी सुनी है कि सत्गुर पुरुष कभीर है ये चारों योग परमान और ये जुठे गुरुवा मरगे होगे बहुत मसान अब एक समधदारन संकेत बहुत होता है शिवद्याल जी इनके परमधनी है किन-किन के इस व्यास डेरे वाले श्री जैमल सिंग जी के गुरु भी शिवद्याल जी थे और उदर से मथुरा के अंदर एक जैगुर देव पंसला है वो भी यही पांस नाम देते हैं ये औंकार रंकार जोत नरदन सुहम और सत नाम और ये भी उस सिवद्याल जी के ही लिंक है आगरा से निकला ये भी और इदर से ये सत्चा सोदा सर्चा के अंदर जो स्री खेमामल जी जिनको बिलोचिस्तानी सामस्ताना भी कहते थे उन से वहां पंसला वो भी स्री सावन सिंग जी के सिस्थे ब्यास डेरा में जैमल सिंग जी के उतरादी कारी हुए हैं स्री सावन सिंग जी और स्री सावन सिंग जी ने कोई आदेश ने दिया इस खेमामल जी को मिलोचिस्तानी सामस्ताना को जिसने सच्छा सोदा सर्सामें लठगाड़ी देरेगा यह पहली बात तो शिवद्याल जी का कोई गुरू नी वो यह बूत बना पना अत्मों दास के इस प्रोपकार के प्रियतन को आलोचना ना समझना कि मैं संतों की आलोचना कर रहा हूं एक महाप्रोपकार कर रहा हूं ऐसे कर रहा हूं कि जैसे एक बार किसी नकली नोट छाप लिये थे पानसो पानसो के सरकार को पता चला तो उसको मीडिया के मादन से समाचार पत्रों के मादन से टेली विजनों के मादन से दोनों नकली और असली को साथ साथ दिखाया था और ये बता था कि ऐसे लक्षन वाला नकली है ऐसे लक्षन वाला औरिजिनल है तो वो जनता का हित कर रही थी सरकार और कोई ये कहे कि ये आलोचना करते हैं दूसरों के नोटों को नकली बता रही है सरकार तो क्या सरकार आलोज ना करी थी महाप्रोपकार किया ना ज़ने कितने लोग ठगे जाते बरबाद हो जाते तो इस दास का यही प्रियतन है जिन मापुरसों ने परमात्मा पाया और जो परमात्मा ने स्वेमा कर ग्यान बताया उनका एक मिलता है एक जैसा मंतर है एक जैसी साधना है उनकी और जो ये नकली संत है इनकी साधना गलत सत्रा वरस्त का ठीयो किया इस सिवध्याल जी ने है किसी संत के परमान में ग्रीबदास जी बाल बच्चे दार थे, हलबाते थे, खेती करते थे, बगवान का सिमन करते थे, गिसासंत जी भी बाल बच्चे दार थे, किसान का काम करते थे, और बक्ती की परमात्मा पाया, नानक साहिब जी भी पहले नोकरी करते थे, फिर परमात्मा से प्रिचित होने क बाद नोकरी टाग जी दस बारा वरस परचार किया फिर परमातमान आदेश जिया कबीर जी ने परपूर्ण परमातमाने सत्पुरुस ने कि आप अपनी बक्ती करो इनको बाद में देखेंगे अभी तेरा विरोद सुरू हो जाएगा और नानक जी का इतना विरोद हो गया था उनक ले गुरूओं के कारण कि ये क्या पैदा हो गया हमारे घर में हमारे देवताओं को कहता ही ये तो नासवान है विरमा तो नानक साहिब जी खेती भी करते थे बाल बच्चेदार थे और दादू साहिब जी तेली का काम करते थे तेली बैल चलाते थे कोल लू रखते थे ऐसे मुलकदास जी किसान थे और बाल बच्चेदार थे कहने का भाव ये है कि इस तरह का हठ योग किसी ने ने किया जैसा शीव जद्याल जी न किया, और उसका उसको पिर नाम क्या मिला? ये पांस नामों का अजाप करने वाला भूत बना वू और उसी का अन्वियाईी सावन सिंगजी, यानि जामल सिंग जी का और सावन सिंग जी के अन्य आई कौन बिलोचिस्तानी सामस्ताना खेमामल जी डेरा सच्चा सोड़ा सरसा का जो हना मुखिया माना जाता है और उसको सावन सिंग का व्यादे सनीर नाम तीन बदलियत सत्पुरस और अकाल मूरत और सबत सुरुपी राम यह कहने के लिए कि जन सामस्ताना फाउंडर ओफ दा सच्चा सोड़ा सरसा उसके परवर्तक का क्या बना अब दिखाता हूं देखो यही पुष्टक है सत्गुरु के परमार्थी क्रिस्मों के वरंतांत पहला भाग है और इसके लिखने वाले कौन है जो वर्तमान में सच्चा सोड़ा सरसा के परिकतिस है यह बेपरवाद जी वहां के एक प्रेमी की कार में बैठकर और पहड़ गंज में एक डक्टर की दुकान पैसे ले गए वो बिमार हो गए थे ठंड लागी थे पीछे काफी लंबा वरना नहीं हम थोड़ा सा सुनाएंगे आपको आप जी के साथ सिरसा सहर का प कोविंद मदान और तीन चार और प्रेमी थे आप आगे चलते हैं इतने में डाक्टर ने हुकम के हमसार बेपरवाद जी के इंजेक्शन लगा दिया और उसके साथ ही आप वही बेंच पर लेट गए यानि वो बेपरवाद जी जी बेंच पर लेट गए इंजेक्शन लगत ही और तलियों की जलन का बहाना करके धंदन सत्गुरू का नारा लगा दिया अर्थात अठारा अप्रेल उनीस सो साथ को सुबह दस बज कर पंदरा मेंट पर अपना पंच बहुत एक श्रीर छोड़ दिया छोड़कर अनामी देश में जा समाए इंजेक्शन रियक्शन हो गय इसक है और इंजेक्शन रियक्शन से मरती होगी दस मेंट में इसकी और नोकानामी देश में जा समाए यह दर से देखकर डाक्टर के पसीने छूट गए वह बहुंचका रह गया कि अब क्या होगा बाबा जी कि अन्यायों उसे बरबाद कर देंगे उस पर कतल का इल्जाम कर अदालत में सजा करवाएंगे उसे अब कुछ भी नहीं सूजरा था वह अब क्या करें अब ज्यादा ना पड़ें बाकि तुम पड़ लियो लेका इनके पास बहुत मिल जाएंगी है इसमोर बहुत ऐसे रहसे हैं इनके यह सारे ब्रैनमा ट्यों कमरे इंजेक्शन रियक क्या उसके पास आम जीव ब्रयाक रहें नहीं होता है सत्गूरु पुर्सकबीर है यह चारों युग परवाने वह जुठे गुरुवा मर गए भाई होगे भूत मसाने आप सुन रहे थे जकतकुरु तत्वदर्शी संतरामपाल जी महराजी के मंगल प्रवचन अधिक जानकारी के लिए विजिट कीजिए हमारे वेबसाइट www.jakatkarururampalji.org संतरामपाल जी महराजी के शुब आशिवात से पूरे विश्व भर में 500 से भी जादा नाम दिख्षा केंद्र हैं जिन पर संतरामपाल जी महराजी द्वारा ओनलाइन निशुल्ट नाम दिख्षा दी जा रही है अपने नजदी की नाम दिख्षा केंद्र का पता करने के लिए संपर्क करें 8222 880541